द्विपक्षी वारता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की और बिटन के प्रधानमंत्री रिशे सुनक की ये द्विपक्षी बातचीत माने जा रहा है कि ऐसे समय में जबकि G20 पर पूरी दुनिया की निगाह है बिटन और भारत के पीज अगर ये द्विपक्षी बातचीत ह तो इस पर भी दुनिया भर की निगाह की कौन से एहम फैसले इन दोनों देशों के प्रमुखों के बीच में होने जा रहा है और ऐसे में जबकि भारत ने वसुदैयो कुटुम्बकंब के अपने नारे के साथ में G20 की मेजबानी की है ऐसे में अफ्रीकन यूनियन को स्थाई सदस से बनाया और अब जबकि द्विपक्षी बातचीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बिटेन के प्रधानमंत्री रिशे सुनक के बीच ये गर्म जोशी और दोनों देशों के बीच की मजबूती को इसलिए भी दिखा रहा है क्योंकि जिस गर्म जोशी के साथ प् और इस वक्त के तस्वीर आपको दिखा रहे है थोड़ी दिर पहले के दरसल दुईपक्षी बैटक जो है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बिटेन के प्रधानमंत्री रिशे सुनक के बीच में आपको वो वक्त याद होगा जिस वक्त बिटेन के प्रधानमं के तौर पर रिशे सुनक कब शपत लेंगे लेकिन आज के तस्वीरे बहुत खास हो जाती हैं क्योंकि कल जिस वक्त एयरपोर्ट पर उनका स्वागत किया गया था हर कोई इस बात का इंतजार करा था कि आखिर पी एम मोदी से मुलाकात कब होगी और आज ये दूई पक्षिय बैटक बहुत खास क्योंकि ब्रिटेन और हिंदुस्तान के रिष्टे जिस तरीके से अब सुधरते जा रखे हैं अब उन सब में रिशी सुनक का बहुत महत्पूर योगदान हो जाते हैं गर्म जोशी के साथ पी एम मोदी ने उनका स्वागत किया तो रिष्टे सुनक का जो जुडाव है वो हिंदुस्तान की संस्कृति के साथ हमेशा कैसा रहा है वो आप याद कर लीजिए जब चाहे वो जैसी आराम कहते हो या दिपावली के दिन अपने घर पर दिया जलाते हो और ऐसे वक्त में जब भारत मेजबानी कर रहा है भारत का कद भी लगातार बढ़ता चला जा रहा है ऐसे वक्त में रिष्ट सुनक का आना भी यहाँ पर बहुत खास है और प्रधान वंत्री नरेंद्र मोदी जब उनका स्वागत भी कर रहे थे तब बाकी महमानों से आपने देखा कि वो हाथ मिला कर मिलते हैं लेकिन नमस्ते कह कर हाथ जोड़कर वो रिष्ट सुनक का वेलकम करते हैं और उसी अंदाज में रिष्ट सुनक भी उनको रिपलाई करते हैं यही प्रगाड होते हुए जो रिष्टे हैं वो दिखाई देते हैं और ये तस्वीरे देखिए जी ट्विंटी में किस तरीके से महा शक्तियों का एक महा मिलन का मंच भी ये बन गया है प्रधान मंत्री बीच में और जिस तरह से तमाम ऐसी महा शक्तियां आज यहां पर जुटी हुई है अफरिकन यूनियन को स्थाई सदस्यत देगी है जो बा दुनिया भर की महा शक्ति कहलाती है जी ट्विंटी जिसकी मेजबानी भारत कर रहा है और इस मंच से पूरी दुनिया को एक बार फिर वही संदेश देने की कोशिश हो रही है चाहे सामाजिक तौर पर आर्थिक तौर पर पूरी दुनिया मजबूती से आगे बढ़े भार लीडर्स के साथ में इस मंच पर मवजूद है और देखें ये तस्वीर जो है वो नए भारत की है जो इस बात को बताने के लिए काफिया जो पूरी दुनिया को एक संदेश दे रही है कि भारत किस तरीके से अब आगे बढ़ रहा है इतना ही नहीं आपको वो वक्त भी या कोशिश कर रहे हैं कि देखें युद के समय भी जिस वक्त हम जो है कोशिश ये करे कि पूरी दुनिया एक साथ मिलकर जो है वो बाचीत करे और कोई ना कोई हल निकाल सके